Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी राउंड टू की चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है। इसको आपको बड़े ही ध्यान से फिल करना है क्योंकि सेकेंड राउंड में सीट अलॉटमेंट होने के बाद नियम कुछ इस प्रकार से हैं। आपको सेकेंड राउंड में फ्रेश चॉइस फिल करनी होगी। अगर आप फ्रेश चॉइस फिल नहीं करते हैं तो फर्स्ट राउंड की जो आपने चॉइस फिल की थी वो डिलीट हो जाती हैं, वो कोई मायना नहीं रखती हैं इसमें। तो आपको सेकंड राउंड के लिए फिर से चॉइस फिल करनी होगी। अगर आपको कोई सीट अलॉट हो जाती है और उस पर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो आप उस सीट को रिजाइन नहीं कर सकते और आगे कोई भी किसी भी प्रकार की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, चाहे वो स्टेट की काउंसलिंग हो या फिर सेंट्रल की मॉपअप राउंड की काउंसलिंग हो। सेकेंड राउंड की रिपोर्टिंग डेट क्लोज होने के बाद वैकेंट सीट की जो वैकेंट सीट होती हैं वो स्टेट को ट्रांसफ़र कर दी जाती हैं और जिन कैंडिडेट ने सेकंड राउंड में सीट ज्वाइन कर ली है उनकी लिस्ट स्टेट को भेज दी जाती है, यानी कि एक लिस्ट पब्लिश कर दी जाती है ज्वाइंट कैंडिडेट की सेकंड राउंड में। नेक्स्ट पॉइंट ये है, अगर आपको सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो जाती है और उस पर आप ज्वाइन नहीं करते हैं तो बाकी काउंसलिंग के लिए तो आप एलिजिबल रहेंगे, लेकिन जो आपने सिक्योरिटी डिपॉजिट किया है वो फॉरफिट हो जाएगा। उदाहरण के तौर पर मान लो कोई कैंडिडेट दो लाख की सिक्योरिटी डिपॉजिट करने के बाद एमसीसी के सेकंड राउंड में अलॉट किसी डीम्ड यूनिवर्सिटी में ज्वाइन नहीं करता है तो उसको दो लाख जो उसने डिपॉजिट किया है वो फॉरफिट हो जाएगा, लेकिन मॉपअप राउंड में फिर से वो दो लाख रुपए डिपॉजिट करके पार्टिसिपेट कर सकता है। ऐसे कैंडिडेट जिनको एमसीसी के फर्स्ट राउंड में सीट मिली थी वो सीट उन्होंने ज्वाइन कर लिया और 19 नवंबर 2020 तक सीट सरेंडर का जो टाइम दिया गया था उसी टाइम से पहले सीट सरेंडर कर दी, तो कैंडिडेट सेकंड राउंड में फिर से पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इसके बाद उनके लिए सेकंड राउंड के रूल लागू होंगे। फर्स्ट राउंड के सभी रजिस्टर्ड कैंडिडेट सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, आ, वही कैंडिडेट पार्टिसिपेट नहीं कर सकते जिनको एमसीसी के फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई थी और उन्होंने अपग्रेड का ऑप्शन नहीं दिया था। सीट अलॉट होने के बाद जब आप कॉलेज में ज्वाइन करेंगे तो वहां आपकी फर्स्ट ईयर की ट्यूशन फीस डिपॉजिट करते समय सिक्योरिटी डिपॉजिट आपकी फीस में एडजस्ट नहीं होती है। ये सिक्योरिटी डिपॉजिट काउंसलिंग ओवर होने के बाद आपने जिस अकाउंट से पे की है उसी अकाउंट में वापस आ जाती है। नेक्स्ट पॉइंट ये है, अगर आपने फर्स्ट राउंड में सीट पर ज्वाइन कर लिया और अपग्रेड का ऑप्शन भी दे दिया, मगर सेकंड राउंड का चॉइस फिल करने तक आपका मन बन गया कि आप अपग्रेड नहीं करना चाहते, आपने जो कॉलेज ज्वाइन किया है उसी कॉलेज को रखना चाहते हैं, तो सेकंड राउंड में फ्रेश चॉइस न भरें। इस कंडीशन में आपकी फर्स्ट राउंड वाली सीट जिस पर आपने ज्वाइन किया है वो एज it रहेगी, उस पर आप एडमिशन जो आपने लिया है वो एज it is ही रहेगा, यानी कि वो सीट आपकी रिजर्व रहेगी। सेकंड राउंड में आपको चॉइस फिल करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसी सीट को रखना चाहते हैं तो। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि ऐसे कैंडिडेट जिनको फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई है और ज्वाइन करके अपग्रेड का ऑप्शन दे दिया है, तो सेकंड राउंड में चॉइस फिल करते समय उस कॉलेज को फिल ना करें जिस पर आपने फर्स्ट राउंड में ज्वाइन कर रखा है। ज्वाइन नहीं करने की कंडीशन में उस कॉलेज को दोबारा फिल कर सकते हैं। चॉइस फिल करते समय हाई फीस वाली कॉलेज का ध्यान रखें। हाईएस्ट फीस की college R M M C Tamil Nadu का है, जिसकी फीस पाँच लाख चौवन हज़ार तीन सौ सत्तर, वह I R T की तीन लाख पिचासी हज़ार है। उत्तराखंड के दो कॉलेज जिनकी चार लाख है, एक कॉलेज जिनकी चार लाख छब्बीस हज़ार है। तो ये इन बातों का आप ध्यान रखें फीस का। इसके बाद में जिन कैंडिडेट के 600 से बिलो मार्क्स हैं वो सभी कॉलेज फिल करें तो बेटर रहेगा। बाकी कैंडिडेट टॉप से लोवेस्ट के क्रम में कॉलेज फिल करें। कॉलेज फिल करते समय पूरा उसमें एजुकेशन वगैरह का ध्यान रखें, फीस का ध्यान रखें। चॉइस फिलिंग के लिए आप हमारी बुक की हेल्प भी ले सकते हैं, जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी सेकंड राउंड के कुछ रूल्स के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।